नमक लिया है मैंने हस्बे जायका, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी, एक चौथाई छोटा चम्मच अदरक का पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच लहसुन का पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच मेथी दाना और एक चौथाई कप बेसन लिया है मैंने, डेढ़ चम्मच नींबू का रस लिया है मैंने, एक कप दही ली है मैंने और एक लीटर पानी थाउजेंड मिलीलीटर। इसमें डालेंगे हम एक चौथाई कप तेल। तेल को गरम करें तो अब हम इसमें डालेंगे प्लेट वाले मसाले, नमक, लाल मिर्च, हल्दी, अदरक, लहसुन और मेथी दाना। इन सबको लो गैस पे पका लेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे 750 मिलीलीटर पानी। जो हमने एक लीटर पानी लिया था उसमें से 750 मिलीलीटर पानी हम इसमें डाल देंगे। तो इसमें डाल दें, आप चाहें तो 750 लीटर पानी डाल दें, थोड़ा आप बचा लें। तो हम दही और बेसन उसमें ब्लेंड कर लेंगे दूसरे बचे हुए पानी में। टोटल हम एक लीटर पानी इस्तेमाल करेंगे। तो अब हम इस पानी में डालेंगे ये दो सौ पचास मिलीलीटर पानी था, उसमें एक चौथाई कप बेसन, एक कप दही डालें। ये बाज़ार का दही है, गाढ़ा है इसीलिए तो ये दही डाल दें इसमें। और अब हम इसमें डालेंगे नींबू का रस, डेढ़ बड़ा चम्मच नींबू का रस डालें। डेढ़ बड़ा चम्मच मैं नींबू का रस डाल रही हूँ, आप फ्रेश भी इस्तेमाल कर सकते हैं नींबू का रस। अब हम इसे ब्लेंड कर लेंगे, अच्छे से फेंट लें ताकि कोई भी गुठली ना रहे। अगर ब्लेंडर से नहीं आप चाहें तो जग में भी इसे ब्लेंड कर सकते हैं, या तो आप चाहें तो विस्क से भी ब्लेंड कर सकते हैं। तो अच्छे से इसे फेंट लें। तो अब हम ये मैं ब्लेंड किया हुआ मिक्सचर इसमें डाल देंगे। इसमें कढ़ी में डाल दें ये दही बेसन वाला गोल जो हमने अभी अभी पीस लिया था, ब्लेंड किया था। अब हम कढ़ी को पकाएंगे। अब कढ़ी को इतना पकाएं कि ये आधी हो जाए और आधी होने से ये कढ़ी जो है पक भी जाएगी, इसमें जायका अच्छा आ जाएगा और साइज़ में और कम भी हो जाएगी, आधी हो जाएगी और पक और कड़ जाएगी। जितना ज़्यादा कड़ेगी उतना ज़्यादा अच्छा होगा। अस्सी मिलीलीटर पानी, एक कप बेसन, एक हरी मिर्च, एक छोटा प्याज, नमक हस्बे जायका, एक आठ one by eight teaspoon baking powder, एक टेबल स्पून butter, एक टीस्पून धनिया बीज, हाफ टी स्पून लिया मैंने red pepper. इसमें हम डालेंगे बेसन। अब हम इसमें डालेंगे साठ से अस्सी मिलीलीटर जितना पानी और बेसन को अच्छे से फेंटें, अच्छे से मिला लें। जितना आप बेसन को अच्छे से फेंटेंगे उतनी पकौड़ों में हवा होगी और पकौड़े जब आप तलोगे तो वो ऊपर आ जाएंगे फ़ौरन ही, तेल में जाने से पहले ही। मतलब जितना आप अच्छा से इसे फेंटोगे गोल को, बेसन को, उतने आपके पकौड़े नरम बनेंगे और फूले फूले बनेंगे और वो तेल में तरने लगेंगे।
तो वैसे मैंने अच्छे से मैं फेंट रही हूँ। आप चाहें तो एक से दो मिनट तक अच्छे से फेंट लें। अब हम इसमें डालेंगे बटर, हरी मिर्च, प्याज, धनिया, नमक, लाल मिर्च, baking powder, ये सब इसमें डाल दें। हरी मिर्च, प्याज, नमक, लाल मिर्च लाल मिर्च, धनिया के बीज, लाल मिर्च, baking powder और इन सबको इसमें मिला लें। तो पहले बेसन में पानी मिलाना है, अच्छे से फेंटना है, फिर ये सारी चीज़ें मिलानी है। अगर गाढ़ा है तो एक छोटा चम्मच पानी डाल दें, एक टीस्पून इसमें हम पानी डालेंगे। ये थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, अच्छे से इसे फेंटें। तो वन टीस्पून मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। अब हम इसमें ऐसे अच्छे से फेंटेंगे, इसको अच्छे से फेंट लें। तो एक मिनट से दो मिनट तक इसको अच्छे से लगातार तेज़ तेज़ फेंटते रहें। जितना आप इसको ज़्यादा फेंटोगे उतना पकौड़े आपके नरम बनेंगे और जैसे ही तेल में जाएंगे फ़ौरन ऊपर तैरने लगेंगे। तो जैसे इसमें पकौड़ों में हवा होगी तो कढ़ी को भी अच्छे से पी लेंगे। तो ये पकौड़ों का मिक्सचर तैयार है, तेल गरम है और अब हम मीडियम फ्लेम पे पकौड़ों को तल लेंगे। ये देखिएगा जाते ही ये फ़ौरन ऊपर आ जाएंगे। पकौड़े कढ़ी भी अच्छे से पिएंगे क्योंकि इनमें होल्स होंगे, सुराख होंगे। ये देखें ऊपर तैरने लगेंगे थोड़ी देर में। तो डालते जाएं थोड़ी थोड़ी उंगलियों की मदद से। अगर उंगलियों से नहीं करना तो दो चम्मच लें, उससे भी आप कर सकते हैं। हाथों से करना आसान होता है। तो थोड़ा थोड़ा बैटर लें हाथों में और उसे तेल में डालते जाएं इस तरीके से। मीडियम फ्लेम पे हम इसे तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। यहाँ जब तक सुनहरी रंग नहीं हो जाता, वहाँ पे कढ़ी पक रही है लो गैस पे। जब तक वो कढ़ी आधी हो जाए तब तक हमें इस कढ़ी को पकाना है। अब हम इनको पलट देंगे और फिर दूसरी साइड से भी पकने देंगे। जब तक सुनहरी रंग नहीं आ जाता तब तक इसको पकाएं। तो इसे हम पकने देते हैं कढ़ी को। कढ़ी को सुनहरी रंग होने तक हम पका लेंगे। तो ये देखें पर कढ़ी को पकने दें। तो कढ़ी को आधी होने तक पकाएं और पकोड़े पक गए हैं। ये देखें सुनहरी रंग हो गया है। तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। पकौड़ों को प्लेट में निकाल लें। दूसरे स्टोव पे कढ़ी पक रही है। अब जो बचा हुआ मिक्सचर है, बेसन का घोल है, पकौड़ों का घोल, उससे उस तो बचे हुए घोल को भी हम मध्यम आंच में तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। ये देखें ऊपर तैर रहे हैं पकोड़े, जैसे ही मैं डाल रही हूँ ऊपर तैर के आ रहे हैं। फ्लेम मीडियम है, इसका मतलब हमारे पकौड़ों में अच्छी खासी हवा है, अच्छे खासे सुराख हैं पकौड़ों में, तभी वो कढ़ी को अच्छे से पी लेंगे।
तो कढ़ी आधी हो गई है, ये देखें पक पक के रिड्यूस हो गई है। तो हमारी कढ़ी पक रही थी कब से, अब हम इसमें डाल देंगे पके हुए पकोड़े। तो अब हम ऐसे पकौड़ों को डाल देंगे और लो गैस पे इसे पाँच मिनट पकाएँगे। तब तक हम tadka तैयार कर लेते हैं। तो सारे पकोड़े इसमें डाल दें और आप इस कढ़ी कढ़ी में पकोड़े मैंने डाल दिए। अब चलते हैं tadka के लिए हमें चाहिए। तो ये देखिए मैंने सारे पकोड़े इसमें डाल दिए। लो गैस कर दें अब। कढ़ी तो वैसे भी पक गई है, ज़्यादा गाढ़ी ना करें क्योंकि ये ठंडे होने के बाद और गाढ़ी हो जाएगी। एक छोटा चम्मच धनिया के बीज, कड़ी पत्ते पंद्रह, दो तेज़ पत्ते, एक छोटा चम्मच धनिया के बीज, आठवां ऐसा हींग का। दो टेबलस्पून तेल डालेंगे, इसमें डालेंगे हम हींग, कड़ी पत्ता, एसफोटीडा बोलते हैं हींग को इंग्लिश में, हींग डाल दें, कड़ी पत्ता डाल दें और अब हम इसमें डालेंगे ये तेज़ पत्ता डाल दें और धनिया के बीज डाल दें। साबुत धनिया है ये, धनिया के बीज इसको पका लेंगे, इसे पका लें। कड़ी पत्ते हमेशा तेज़ आग पे भुने जाते हैं तभी उनका जायका आता है। तो इसे अब हम कढ़ी में डालेंगे ये tadka, tadka पूरा कढ़ी में डाल दें। ये वैसे भी मेरा ये tadka पैन है। तो अब हम कढ़ी बस एक मिनट पकाएँ ताकि तड़के का जायका कढ़ी में आ जाए और फिर गैस ऑफ कर दें। तो बस एक मिनट तक ये पकी गई है। तो अब हम चलते हैं कढ़ी को सर्व करने के प्रोसेस में। ये देखें मैंने बस एक मिनट पकाया और मैं सर्व कर रही हूँ ये बाउल में। तो इस कढ़ी को आप चावलों के साथ या फिर रोटी के साथ एंजॉय करें, जिसके साथ आपको अच्छा लगे। कभी हम इसे रोटी के साथ खाते हैं तो कभी हम इसे चावल के साथ खाते हैं। तो ये हमारी कढ़ी बनकर तैयार है। तो लास्ट तक देखें, मैं आपको एक pakoda तोड़ के भी दिखाऊंगी कि ये कितने नरम है अंदर से, जूसी सॉफ्ट एयरी सोराख वाले पकोड़े। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। तो ये देखें pakoda एक निकालते हैं प्लेट में और इसे तोड़ते हैं कि ये कितना सॉफ्ट है। So thank you for watching, subscribing. Kadhi भी देखें हमारी सही सही है, ना ज़्यादा गाढ़ी ना ज़्यादा पतली। ठंडे होने के बाद और गाढ़ी होगी। पकोड़े को तोड़ें, ये देखें कितने आराम से टूट रहा है। Thank you for watching. Please subscribe, like, share and comment on my videos. Your view.